हाज जी दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो की तरफ से इंडिया में लॉँच होने वाले एक और नए 5G स्मार्टफोन के बारे में वीवो की तरफ से वीवो की much-awaited वीवो V23 सिरीज पांच जनवरी 2022 को इंडिया में लाँच की जा रही है एक नहीं दो स्मार्टफोन पांच जनवरी को लाँच किये जाएंगे Vivo V23 वैनिला वैरियंट रहेगा साथी में Vivo V23 Pro भी लाँच किये जाएगा और Vivo V23 Pro से जुड़े आलमोस सारे के सारे स्पैसिफिकेशन अल्रेड आउट हो चुके है Vivo की जो V सीरीज रहती है जनरली क्यामरा सेंटरिक सीरीज रहती है तो देखते हैं भाई कि इस बार आपको क्या नए इनोवेशन देखने के लिए मिलते हैं आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo V23 Pro से जुड़ी सारी चीज़ों के बारे में क्या क्या पॉसिबल स्पैसिफिकेशन यहां पर आपको मिल सकते हैं क्या कुछ फीचर्स मिल सकते हैं किस प्राइस पॉइंट पर यह स्मार्ट फोन इंडिया में लॉँच हो सकता है और ओवराल कैसा रने वाला है यह फोन सारी चीचे डिसकेश करेंगे बिना किसी देरी के फटावट से वीडियो को स्टाट करेंगे लेकिन वीडियो को स्टाट करने के पहले light target set के लेते हैं और light target रखते हैं मात्र 700 likes का I hope आपका complete कर दोगे फटा फट से वीडियो को start करते हैं मेरा नाम है यश और protect village channel में आपका स्वागत है start करते हैं बाचीत को और सबसे पहले बात करते हैं phone के build quality and design के बारे में यहां पर आपको super मिलने वाली है भाई full glass build रहेगा glass front glass back आगे पीछे दोनों तरफ आपको glass के protection दिया गया है back में आपको anti glare matte glass देखने के लिए मिलेगा front में most probably आपको short sensation वाले glass के protection मिलेगा build quality solid यहां पर आपको मिलने वाली है front में आपको 3.5D curved glass भी मिलने वाला है तो यह काफी अच्छी बात है overall build quality तो बहुत अच्छी यहां पर आपको मिलने वाली है back में जो glass दिया गया है वो fluoride glass दिया गया है भाई जो sunshine में जाने के बाद में sunlight में जाने के बाद में color change कर लेता है so yes कुछ नया यहां पर आपको डिजाइन में देखने के लिए मिलने वाला है इन डिजाइन के अगर बात करें back panel में top left में आपको बड़ा सा camera island दिया गया है जहां पर 3 cameras किया है उसी के साथ में Vivo की branding आपको मिल जाती है front में अगर बात करें तो यहां पर आपको traditional launch दी गई है जिसके अंदर dual camera setup दिया गया है यहां पर आपको bezels देखने के लिए नहीं मिलते है क्योंकि curved display दिया गया है और पतली सी chin यहां पर आपको देखने के लिए मिलती है तो overall अगर build quality and design की बात करें तो build quality and design काफी साही है भाई यहां पर आपको देखने के लिए मिलने वाला है and build quality में थोड़ा साही है थोड़ा साही है थोड़ा सा बड़ा है लेकिन अच्छा साही है भाई traditional notch के साथ में आता है full HD plus का resolution मिलता है and amoled panel यहां पर आपको दिया गया है बड़ा पैनल यहां पर आपको मिलने वाला है colors वगरा काफी सही रहेंगे इसे के साथ में 20H29 का aspect ratio रहेगा 401 PPI की pixel density रहेगी तो यहां पर display quality content watching के लिए सही रहने वाली है HDR10 plus का certification मिलेगा widevine L1 का certification आपको मिलेगा उसे के साथ में 1300 nits की यहां पर आपको peak brightness देखने के लिए मिल सकती है तो content watching में आपको कोई भी शिकायत ने आने वाली है content watching के लिए सही display रहने वाला है and refresh rate के अगर बात करें तो 90Hz का higher refresh rate यहां पर आपको मिलेगा and उसे के साथ में 140 sorry 180Hz या फिर 240Hz का touch sampling rate देखने के लिए मिल सकता है तो जो display वो content watching के लिए भी सही रहने वाला है वो gaming के लिए भी बड़िया रहने वाला है display quality में आपको शिकायत नहीं आने वाली है बड़िया display यहां पर आपको मिलेगा अब performance के अगर बात करें तो इस phone को शक्ती देने के लिए इस phone में मिलेगा Mediatek Dimensity 1200 चिपसेट and 1200 चिपसेट है Mediatek का पिछले साल का flagship चिपसेट है भाई 6 nanometer पर बनावो है energy efficient है heating आपको काफी कम मिलता है 3.0 GHz की peak clock speed मिलती है A78 वाला CPU यहां पर आपको मिलता है तो भाई day-to-day की performance तो आपको buttery smooth यहां पर मिलने वाली है गेमिंग ग्राफिक्स को समालने के लिए ARM Mali G77MC 9 GPU आपको मिलता है I think 9 है 11 है 9 मिलता है G77MC 9 GPU यहां पर आपको मिलता है जो कि 9 और का GPU है बड़िया गेमिंग आपको करा देता है overall gaming में आपको कोई भी शिकायत नहीं आने वाली है graphic related task भी आपको अच्छे से हो जाएंगे overall performance में आपको शिकायत नहीं आईगी LPDDR 4X RAM मिलेगी और साथी में UFS 3.1 वाला storage मिलेगा तो overall अगर performance की बात करें तो performance में आपको कहीं भी शिकायत नहीं आने वाली है performance यहाँ पर आपको बहुत अच्छी देखने के लिए मिलेगी अब cameras की बात करते है Vivo की V series रहे और cameras की बात ना हो ऐसा तो होई जी सकता है भाई यहाँ पर back panel में आपको 3 cameras के setup देखने के लिए मिलेगा जहाँ पर 108 Megapixels का primary camera आपको देखने के लिए मिल सकता है और primary camera के साथ में शायद इस बार आपको OIS देखने के लिए नहीं मिलेगा Yes, possibly शायद यहाँ पर आपको OIS ना मिले, EIS तो definitely रहेगा लेकिन OIS यहाँ पर शायद इस बार आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा 108 Megapixels का primary camera रहेगा 8 Megapixels का ultra wide angle lens रहेगा और उसी के साथ में 2 Megapixels का macro camera मिलेगा 3 cameras पीचे की तरफ रहेंगे 4K वीडियो आप record कर पाएंगे 30 fps पर and front में अगर बात करें तो front में भी आपको dual camera setup देखने के लिए मिलेगा जहाँ पर primary selfie camera आपको मिलेगा 50 Megapixels का yes 50 Megapixels का primary camera आपको मिलने वाला है जो कि eye autofocus feature के साथ में आएगा अब front में भाई back में यह OIS शायद ना मिले आपको तो front में तो क्या मिलेगा लेकिन इसके पहले वाले version में आपको front और back दोनों में OIS दिया गया था तो यहाँ पर camera module ऐसा लग रहा है भाई कि थोड़ा सा week है इसके पिछले वाले version से overall अगर camera setup की बात करें मेरे हिसाब से अच्छा camera setup यहाँ पर आपको मिलने वाला है Vivo की tuning भी काफी अच्छी रहती है images की तो आपर शिकायत नहीं आने वाली है selfie camera से भी आप 4K video record कर पाएंगे 30fps पर तो overall camera setup की बात करें तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको अच्छा camera setup मिलने वाला है बस OIS अगर और मिल जाए तो और मजा जागा भाई battery की अगर बात करें तो 4300 mh की battery यहाँ पर आपको मिलेगी battery का size काफी कम है लेकिन जो phone का profile है काफी slim बनाये गया है इस current से battery का size है वो थोड़ा सा कम रखा गया है 4300 mh की battery है एक दिन के असपास का backup आपको मिल जागा normal usage पे and charge करने के लिए 44 watt की charging का support यहाँ पर आपको मिलेगा and 44 watt का charger आपको box के अंदर मिलेगा battery module decent यहाँ पर आपको मिलने वाला है charging तो आपको काफी अच्छी दी गई है battery का size थोड़ा सा कम आपको लग सकता है overall अगर battery की बात करें battery module के अगर बात करें तो decent battery module यहाँ पर आपको मिलता है charge करने के लिए type cell support मिलेगा 3.5 mm jack इस phone से गायव रहेगा वाई साब slim phone में 3.5 mm jack की जगा नहीं बनती है 3.5 mm का खड़ा इस phone में आपको नहीं मिलने वाला है इसके बाद में security, privacy and sensors की बात करें तो यहाँ पर आपको under display, optical fingerprint scanner मिलेगा face unlock option आपको मिल जाएगा छुटर पुटर इदर उदर के सारे sensor मिलेंगे sensor में आपको कोई कमी नहीं रहेगी gyroscope, proximity, light sensor, compass, फलाना, डिकाना सारे sensor आपको मिलेंगे कोई कमी उसमें नहीं होने वाली है इसके बाद में अगर बात करें speakers की तो यहाँ पर आपको single bottom firing speakers देखने के लिए मिलेंगे यहाँ पर आपको शाया dual stereo speaker कर इस बार भी ना देखने के लिए मिले तो audio quality जो है वो decent यहाँ पर रहने वाली है उसी के बाद में आपको card slot के अगर बात करें तो यहाँ पर आपको card slot देखने के लिए नहीं मिलेगा यहाँ पर दो नेनों सी में आप अपने phone के अंदर लगा पाएंगे लेकिन expandable storage का option यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला है अब software के अगर बात करें तो android 11 के उपर आपको phone मिलेगा out of the box ख़बर ऐसी आई है कि इस phone में आपको color OS 12 देखने के लिए मिलेगा yes color OS 12 funtouch OS नी color OS यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल सकता है and that would be a new thing in Vivo's phone क्योंकि Vivo में अभी तक हमको funtouch OS, origin OS चाइना में मिलता था लेकिन अब यहाँ पर शायद आपको color OS देखने के लिए मिलेगा अब देखते हैं भाई के software experience के असरत है color OS बढ़े आए भाई कोई शिकायाद आपको नहीं आईगी software का experience आपका बढ़े आरहने वाला है variants के अगर बात करें तो तीन variants में phone आपको मिलेगा 8 plus 128, 8 plus 256 and 12 plus 256 price point के अगर बात करें तो कोई भी information अभी तक price point को लेकर के नहीं आई है लेकिन अगर guess करना है price में को लगता कहीं ने कहीं 32,000, 33,000 के वैसे इस price point पर और बहुत अच्छे-च्छे phones अवेलेबल है लेकिन वीवो की जो V series है उसका एक अलग market है भाई तो उसको देखते हुए अगर 32,000 के price point पर भी ये smartphone launch होता है तो मेरे हिसाब से एक decent option रहने वाला है आप में को कॉमेंट करके बताना भाई कि आपके हिसाब से आपको क्या लगता है इस specifications को देखते हुए वीवो की brand value को देखते हुए ये वाले जो smartphone है इंडिया में किस price point पर launch होना चाहिए कॉमेंट करके अपनी राय ज़रूर से बता देना वीडियो को अच्छा लगाए दो वीडियो को लाइक कर देना अपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को सब्सक्राइब नहीं गया दो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन दबादेना ओल ओल ओप्शन से लेट कर लेना ताकि मेरे वीडियो को नोटिविकेशन पहुंचें आपको तुरंट से मैं मिलूँगा आपसे एक लिए वीडियो में तब तक के लिए बाबाई